आज हम लोग इंटीरियर में यूज होने वाले बहुत ही ज़रूरी वुड के जो पार्ट्स होते हैं, जिसके वुड के अलावा जो हम लोग अदर जो उसके प्रोडक्ट होते हैं, सब्सिडी प्रोडक्ट होते हैं, उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो आज हम लोग M D F, H D F और H D H M R के बारे में जानेंगे, क्या है, क्या फ़र्क है इनको, कहाँ पर इनको क्या यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले एक बात हम लोग अच्छे से जान लें कि ये एक इंजीनियर्ड वुड होते हैं, सीधे पेड़ से कट कर नहीं आते। वुडन चिप्स ली जाती है, केमिकल के साथ मिक्स किया जाता है और कंप्रेसर में डालकर हाईली कंप्रेस कर दिया जाता है और उससे ये बोर्ड बनते हैं। ये सारी वुडन बोर्ड्स इन्वायरमेंटल फ्रेंडली होते हैं क्योंकि सीधे पेड़ से कट कर नहीं आते, बल्कि वे वुडन वेस्ट होते हैं, इसीलिए उसके लिए कोई नया पेड़ नहीं कटता। तो बहुत ही इन्वायरमेंटल फ्री है, इन्वायरमेंटल सपोर्टेबल है, तो बहुत ज़्यादा लोग इसका यूज़ करते हैं। आगे हम लोग इसके बारे में और चर्चा, इनके पैरामीटर के बारे में जानकारी इकट्ठा करेंगे, बट उससे पहले मैं हम लोग आपको अपने बारे में थोड़े बहुत बता दें। हमारी फर्म है sharuns design के नाम से, ये बेली रोड patna में स्थित है। आप यहाँ पे आसानी से architecture के सारे रिलेटेड कोई भी डिज़ाइनिंग वगैरह है आप करवा सकते हैं। इंटीरियर रिलेटेड कोई भी प्रोडक्ट प्रोडक्ट के बारे में जानकारी चाहिए हो, इंटीरियर रिलेटेड आपको कोई भी हेल्प चाहिए हो, तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करके हमारे website या हमें Whatsapp भी कर सकते हैं। और हमारे चैनल को फॉलो कर लें, हम चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर दें एक बार, ताकि आपको इसी तरह के और भी बहुत सारे वीडियोस इसी से रिलेटेड आपको मिलते रहेंगे। तो हम लोग सबसे पहले चर्चा में इसके फुल फॉर्म के बारे में जान लेते हैं। mdf का मतलब होता है medium density fibre wood, H D F का होगा हाई डेंसिटी फाइबर वुड और H D H M R का मतलब होगा high density high moist resistance fibre wood. जैसा कि इसके फुल फॉर्म से ही समझ में आता है, जो इसकी डेंसिटी होती है उसके अकॉर्डिंग जो वुडन चिप्स होती है उसको हम लोग जब कैलकुलेट वगैरह करते हैं तो हम लोग देखते हैं कि mdf में मीडियम डेंसिटी है, तो मतलब जो वुडन चिप्स की मात्रा होगी वो इसमें थोड़ी कम होती है। तो mdf की डेंसिटी सबसे कम होगी, उसके बाद आपको hdf की आएगी हाई डेंसिटी, उसके बाद आपको H D H M R की आएगी जो मॉइस्चर रेसिस्टेंस तो है ही, साथ इसमें डेंसिटी भी अच्छी खासी अवेलेबल होती है। तो डेंसिटी भी बहुत सारे फैक्टर निर्भर करते हैं, हम लोग आगे चल के इसके बारे में और जानकारी इकट्ठा करते हैं क्या है इसके बारे में। तो अगर हम लोग कुछ पैरामीटर परफॉर्मेंस देख लेते हैं तो किस जगह पर कौन से पैरामीटर पे कौन से प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे खड़े होते हैं, किसकी क्या संभावना है, किसको कहाँ पे यूज किया जाता है, यूजेज क्या, उस पैरामीटर को देखते ही हम लोग यूज में इसको लेकर आते हैं। तो सबसे पहला जो हम लोग पैरामीटर में चेक करते हैं वो है वाटर रेसिस्टेंस। तो ये जो आप देखोगे ऐसा कि कोई भी वुडन प्रोडक्ट है, जब कहीं भी हम लोग प्रोडक्ट को यूज कर रहे होते हैं तो हम लोग ये आमतौर पर बहुत ध्यान रखते हैं कि जो हमारी रेसिस्टेंस हो वाटर की वो अच्छी हो, क्योंकि नॉर्मली अगर आप देखो कोई प्रोडक्ट आप लगा रहे हो, कोई plywood वगैरह यूज़ कर रहे हो या कोई mdf वगैरह यूज़ कर रहे हो, वो पानी आ गया, फूल गया, कहीं पे ख़राब हो गया, तो वो ठीक नहीं है, मतलब आपको आगे आने वाले कुछ समय के लिए वो ठीक नहीं चलेगा। तो हम लोग ये बहुत हद तक ऐसा देखते हैं कि कौन से प्रोडक्ट में वाटर रेसिस्टेंस कितनी अच्छी होती है, क्योंकि आए दिन पानी वगैरह तो कहीं ना कहीं से गिर रहा होता है, कहीं से सीलन आ जाती है, कुछ किधर भी रास्ता हो सकता है। तो वाटर रेसिस्टेंस जब हम लोग इस पैरामीटर पर देखते हैं तो mdf और hdf इन दोनों ही में वाटर की रेसिस्टेंस करने की क्षमता बिल्कुल भी नहीं होती और ये वाटर प्रूफ नहीं होते।
इसमें आसानी से पानी लग जाता है। बट इसके ठीक विपरीत आप H D H M R में ये वाटर प्रूफ होते हैं, इसमें पानी की कोई आपको खास दिक्कत नहीं आएगी, इससे ये ख़राब नहीं होते। तो ऐसी कोई भी जगह जहाँ पानी आने की थोड़ी बहुत भी संभावना होती है वहाँ हम लोग mdf या hdf को यूज नहीं करते, बल्कि उसके जगह पे हम लोग H D H M R को यूज कर सकते हैं बिना किसी डाउट के। और आपको ये बात जान के बहुत ही आश्चर्य होगा कि mdf और hdf बिल्कुल एक स्पंज की तरह काम करेंगे और बहुत सारे पानी को वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपने तरफ, तो वाटर ये प्रूफ होते नहीं है, तो आप उसके ऐसी जगह को अवॉइड ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। अगले पैरामीटर का हम लोग बात करेंगे, जब भी हम लोग कोई भी प्रोडक्ट वगैरह बना रहे होते हैं या कहीं हम लोग इसका यूज कर रहे होते हैं, तो कोई भी इंटीरियर का काम कर रहे होते हैं, तो वहाँ हमको स्क्रू लगाना एक आम तौर पर बहुत ही मतलब बेसिक चीज़ है कि हाँ हमको कोई भी चीज़ बनाना हो गया, फर्नीचर ही बनवा रहे हैं, तो हम लोगों को वहाँ पर स्क्रू लगानी होती है। तो स्क्रू को जितना ज़्यादा कोई होल्ड कर सकता है, कोई मजबूती के साथ पकड़ के रख सकता है, वो प्रोडक्ट उतनी ही लॉन्ग लास्टिंग होगी, उतनी अच्छी होगी। तो इस कैपेसिटी में जब हम लोग बात करते हैं तो इसमें भी आपको mdf सबसे कमज़ोर पड़ती हुई नज़र आएगी और hdf उसके बाद आएगी, थोड़ी बहुत होल्ड करने की कैपेसिटी होती है। और H D H M R में आप आसानी से स्क्रू वगैरह को लगा सकते हैं। इसकी इन तीनों में स्क्रू होल्डिंग कैपेसिटी बहुत अच्छी होगी। तो इसीलिए चूंकि screw holding capacity M D F और hdf की बहुत अच्छी नहीं होती, इसीलिए हम लोग जनरली इसको अवॉइड करते हैं। और इसके इसको अगर हम लोग को यूज़ भी करना होता है तो हम लोग ग्लू की मदद से इसको हम लोग यूज कर लेते हैं। तो चूंकि इसमें स्क्रू लगने की संभावना थोड़ी कम होती है तो इसको नॉर्मली हम लोग डेकोरेशन पर्पज़ के लिए यूज करते हैं और इसको हम लोग फर्नीचर वगैरह बनाने में इस्तेमाल कम ही करते हैं, हम लोग अवॉइड करते हैं इसको, जितना बचा जाए उतना अच्छा है, क्योंकि ये फर्नीचर के हिसाब से इसकी डिज़ाइन उतनी अच्छी नहीं आती, स्ट्रेंथ अच्छी नहीं आती। अगले टर्म अगले पैरामीटर पर जब हम लोग बात करते हैं तो लोड बेयरिंग स्ट्रेंथ के ऊपर हम लोग बात करते हैं कि अगर इस पर लोड वगैरह पड़ रही होगी तो इसकी स्ट्रेंथ कैसी होगी, तो उसमें भी आपको mdf सबसे कमज़ोर पड़ती नज़र आएगी। और इसकी स्ट्रेंथ चूँकि बहुत कम होती है, डेंसिटी भी चूँकि वुडन चिप्स की बहुत कम है तो इसकी स्ट्रेंथ बहुत कम होती है। इसके बाद में आपको hdf आएगी जिसमें लाइट वेट और जहाँ प्रेशर वगैरह थोड़ी कम है वहाँ आप hdf को यूज कर सकते हैं, छोटे मोटे सब्स वगैरह बनाने में आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसके ठीक विपरीत आप H D H M R को देखेंगे तो यहाँ पे स्ट्रेंथ अच्छी खासी आपको मिलेगी, हाई स्ट्रेंथ रहेगी। और हाई स्ट्रेंथ तो है बट आप ऐसा इसको पेटेंट नहीं कर सकते कि ये plywood का रिप्लेसमेंट हो गया, मजबूती मिल गई, तो ऐसा नहीं है। plywood आपका मच बेटर है, मच स्ट्रांग है, आप उससे इसकी कंपेयर ना ही करें, वो अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। अगले पैरामीटर में हम लोग देखते हैं अगर हम लोग कहीं लकड़ी वगैरह या उससे रिलेटेड कोई प्रोडक्ट डालते तो दीमक पकड़ने, जो टर्माइट होते हैं ना, उसको पकड़ने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाती है। तो इस केस में भी आप अगर आप देखोगे कि कौन से प्रोडक्ट हमारे टर्माइट को रेसिस्ट कर सकते हैं, तो आपको mdf और hdf ये दोनों ही प्रोडक्ट ऐसे जिसमें आसानी से आपको दीमक लग जाती है, टर्माइट इसमें आसानी से पकड़ लेते हैं। तो ये उसके हिसाब से अगर आप देखते हो जहाँ भी थोड़ी बहुत संभावना है कि नहीं टर्माइट वगैरह आ सकते हैं तो इसको अवॉइड ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। ठीक इसके विपरीत आप H D H M R को आसानी से यूज़ कर सकते हैं, ये टर्माइट प्रूफ होते हैं क्योंकि जब इसको बनाया गया जा रहा होता है ना उसी वक्त हम लोग कुछ ऐसे केमिकल से इसको ट्रीट कर देते हैं जिसकी मदद से इसमें टर्माइट नहीं लगते हैं, टर्माइट ये प्रूफ हो जाता है, टर्माइट से बच जाते हैं हम लोग।
अब हम लोग इसके जीवन को देखते हैं कि कौन से प्रोडक्ट हमारे कितने लंबे साल तक जी चलेगी, इन the sense कि किसकी लाइफ स्पैन कितनी लंबी होती है। तो हम लोग एम डी एफ की बात करते हैं तो mdf आपको आसानी से जहाँ भी अगर पानी वगैरह लगने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है तो आप इसको आसानी से दस साल तक चला सकते हैं। इसकी दस साल की लाइफ स्पैन होती है। बट अगर आप इसको लेमिनेट वगैरह कर देते अच्छे से तो आसानी से चौदह पंद्रह साल तक ये चल जाती है। और वैसे ही पानी ना लगे अगर तो hdf भी आप आसानी से पंद्रह साल तक यूज कर सकते हैं, चूँकि इसकी डेंसिटी थोड़ी ज़्यादा है तो मजबूती में पकड़ अच्छी खासी होती है, तो पंद्रह साल तक ये आपको खींच देगी और आसानी से लेकर के जाएगी। बट अगर आप लेमिनेट वगैरह कर देते तो आसानी से अठारह उन्नीस साल तक ये लेकर चली जाएगी। और इन सबों में हमेशा से आपको H D H M R आगे चलती है, क्योंकि पानी लगे या ना लगे इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पच्चीस साल तक ये आसानी से आपको सर्व करके दे देगी, क्योंकि इसके अंदर जो मॉइस्चर रेसिस्टेंस की कैपेसिटी होती है वो होती है, अच्छी खासी होती है, इसीलिए आपको H D H M R आसानी से पच्चीस साल तक आपको खींच के ले जाएगी। अब अगर हम लोग इनकी कॉस्टिंग की बात करें तो थोड़ा मुश्किल है कि किसकी क्या रेट आपके यहाँ किस रेट में मिलेगी, क्या मिलेगी, आपकी कब ये वीडियो देख रहे हो, कितना समय के बाद आप किस जगह पर रह रहे हो, ये सब कुछ डिपेंड करती है इसकी कॉस्टिंग निकालने के लिए। बट अगर इन तीनों में कंपेयर करें तो आप क्वालिटी बाजी ये आसानी से एनालिसिस कर सकते हो कि mdf की क्वालिटी थोड़ी ज़्यादा ही लो है तो उसकी कॉस्ट भी थोड़ी लो ही होगी। hdf की आपको मीडियम में मिलेगी और H D H M R की मिल जाएगी। बट आप एक्चुअल रेट ऐसे बैठ करके प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, आपको लोकल जा करके अपने आसपास के दुकानदारों से ही बात करनी होगी, कोई शॉप ओनर होंगे आप उनसे जा करके इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। अब अगर हम लोग इसके यूजेस की बात करें तो चूँकि ये बहुत सारे पैरामीटर पे हमने आपको बहुत सारे डिटेल तो पहले ही दे चुके हैं, तो जब आप उसको कंक्लूड करोगे तो आप देखो कि अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो mdf बेसिकली जो यूज़ किया जाता है, जिसके लिए वो बनाया गया है एक तरह से आप प्रिडिक्ट करो तो तो ये बेसिकली बनाया गया डेकोरेशन के लिए, क्योंकि इसको आसानी से आप कट सक कट कर सकते हैं, किसी भी शेप में इसको कटिंग आसानी होती है, तो आप इसको डेकोरेशन में किसी भी शेप में आप इसको ला सकते हो, किसी भी डिज़ाइन में यूज़ कर सकते हो। तो डेकोरेशन पर्पस इसका प्राइमरी है। hdf ठीक उसके थोड़ी बहुत मजबूती स्ट्रेंथ आपको मिल जाती है, तो आप कैबिनेट फर्नीचर सब्स वगैरह में जहाँ भी मतलब बहुत हेवी लोड नहीं है, नॉर्मल सी लोड है, तो आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। बट अवॉइड वैसे जगह पे करना जहाँ पे आपको पानी आने की संभावना थोड़ी बहुत भी है, तो आप इसको ज़रूर अवॉइड करें। और ऐसी कोई भी जगह जहाँ पानी आ, आ, आ सकता है, जहाँ कॉन्टैक्ट में आ सकता है, जैसे सिंक के पास हो गया, बाथरूम के पास हो गया, कहीं भी डैम्प वाली कोई जगह है, सीलन आ रही है, वहाँ इसको अवॉइड ही करें तो मच बेटर है। और H D H M R को आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आता। बेसिकली हम लोग इसको फर्नीचर, विंडोज़, डोर वगैरह भी यूज़ करते हैं, क्योंकि इसके इसके स्ट्रेंथ वगैरह भी बहुत अच्छी होती है। ये थी हमारी इसकी ऊपर आपके जो इंजीनियर वुड्स से बने प्रोडक्ट होते हैं उसके ऊपर थोड़ी बहुत डिस्क्रिप्शन थी। ऐसी वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।